Hello my dear students, welcome back to one more class. Students, आज की इस क्लास में हम स्टडी करने वाले हैं salt analysis का पार्ट 2 और वो भी tricks. Students, thank you so much. कल का जो वीडियो मैंने अपलोड किया है आप सभी को I think वो काफी यूजफुल लगा है, इसीलिए उसी के कंटिन्यूएशन में आज मैं पार्ट 2 जो है salt analysis का कुछ ट्रिक्स यहाँ पर आपको समझाने वाली हूँ। कल की क्लास में हमने एसिडिक रेडिकल के बारे में स्टडी किया था और आज की क्लास में हम स्टडी करने वाले हैं बेसिक रेडिकल्स के बारे में। स्टूडेंट्स, बेसिक रेडिकल जो आपके सिलेबस में इन्वॉल्व है वो ये सभी है। जैसे कि अगर हम देख सकते हैं कि Pb2 positive lead है यहाँ पर, उसके साथ में ही ये लेड हमारा ग्रुप 2 में भी है। जैसे कि हमें पता है कि हमारा जो बेसिक रेडिकल्स होते हैं ये फर्दर ग्रुप्स में डिवाइडेड होते हैं। It means first group, second group, उसके बाद में आता है थर्ड ग्रुप, फिर आता है फोर्थ ग्रुप, फिर आता है फिफ्थ ग्रुप और लास्ट में आता है हमारा सिक्स्थ ग्रुप, और सबसे और एक और ग्रुप होता है वो होता है जीरो ग्रुप। ठीक है, तो इन सभी के रेडिकल्स को किस तरीके से आइडेंटिफाई करना है उसकी कुछ ट्रिक्स मैं आपको यहाँ पर आज की क्लास में समझाने वाली हूँ। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा और अगर आपको अच्छा लगता है तो इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करना बिल्कुल भी नहीं भूलना है और कमेंट सेक्शन में मुझे जरूर लिखिएगा कि आपको ये वीडियो कैसे लगा है। स्टूडेंट्स, यही मेरे लिए मोटिवेशन होता है कोई भी वीडियो बनाने के लिए, राइट। तो चलिए अब हम स्टार्ट करते हैं आज की क्लास। तो बेटा जैसे ही आपको सबसे पहले जब सॉल्ट मिलता है, ठीक है, आप सॉल्ट में से आपने एसिडिक रेडिकल तो आप आइडेंटिफाई कर लेते हैं, ठीक है, जैसे ही आपने आइडेंटिफाई कर लिया है एसिडिक रेडिकल, उसके बाद में जो हमारा बचा हुआ सॉल्ट है उस सॉल्ट के साथ में अभी हम रिएक्शन स्टार्ट करेंगे। देखिए यहाँ पर एक मेन पॉइंट जो है वो आपको याद रखने वाली चीजें है। अगर आप 12th CBSE के स्टूडेंट्स हैं, अगर आप 12th CBSE के स्टूडेंट है तो आपको पता होना चाहिए कि आपके प्रैक्टिकल एग्जाम में जनरली आपको व्हाइट सॉल्ट ही प्रोवाइड किए जाते हैं। ठीक है, व्हाइट सॉल्ट प्रोवाइड किए जाते हैं। व्हाइट सॉल्ट्स क्यों? व्हाइट सॉल्ट्स वो इसीलिए प्रोवाइड किए जाते हैं ताकि आपको आप सिर्फ कलर देखकर जो है इजीली आइडेंटिफाई नहीं कर पाए, और इसीलिए वो लोग क्या करते हैं, जनरली व्हाइट सॉल्ट्स ही प्रोवाइड करते हैं। ठीक है, अभी मैं यहाँ पर बेटा कुछ ऐसे रेडिकल्स बताऊंगी जिनका कलर व्हाइट नहीं होता है। It means आप उन सभी रेडिकल्स को सिर्फ उसके कलर से ही आइडेंटिफाई कर सकते हैं, कलर्ड आयंस। ठीक है, मैं आपको कलर्ड आयंस बताऊंगी ताकि वो क्या बनाते हैं, कलर्ड सॉल्ट्स बनाते हैं, कलर्ड सॉल्ट्स बनाते हैं। जैसे कि अगर मैं बात करूं कॉपर आयंस की, जो कि है हमारे ग्रुप 2 में, कॉपर आयंस के आपको लगभग सभी सॉल्ट्स, कॉपर के आपको लगभग सभी सॉल्ट्स आपको मिलेंगे ब्लू इन कलर। कौन से मिलेंगे? ब्लू इन कलर मिलेंगे, ठीक है। अगर आपको ब्लू कलर का सॉल्ट नहीं मिल रहा है और पानी डालने के बाद में भी अगर ब्लू बन जाता है तो मतलब वो भी क्या है, वो भी आपका हम कहेंगे वो भी सॉल्ट जो है आपका कॉपर का ही है। तो यह एक बहुत ही इंपॉर्टेंट ट्रिक है आपकी, ये फर्स्ट ट्रिक हम कहेंगे जिससे हमें पता चल जाएगा कि हमारा रेडिकल कौन सा है। सेकेंड हम आते हैं हमारे आयरन सॉल्ट्स के ऊपर। जो आयरन के सॉल्ट होते हैं, स्पेसिफिकली Fe3 positive जो सॉल्ट होते हैं, ये सभी सॉल्ट जो है ये ब्राउन इन कलर होते हैं, बहुत ही डार्क ब्राउन कलर होता है। तो डार्क ब्राउन कलर देखने से ही हमें पता चल जाएगा कि ये सॉल्ट जो है ये Fe3 positive है। यही इसकी शॉर्ट ट्रिक है इसको याद रखने के लिए, ठीक है। उसके बाद में अगर हम बात करते हैं कोबाल्ट आयंस की, ठीक है। अब ये देखिए, ये हमारे पास में कोबाल्ट आयन है, साथ में हमारे पास में निकल आयन है और हमारे पास में मैंगनीज आयन है, ठीक है। अब ये तीनों आयंस के सॉल्ट जो होते हैं वो कलर्ड होते हैं। कलर्ड होते हैं तो हम आइडेंटिफाई कैसे करेंगे? जो हमारा कोबाल्ट का सॉल्ट होता है ये पर्पल कलर का होता है, कोबाल्ट का सॉल्ट जो है हमारा पर्पल कलर का होता है। निकल का सॉल्ट जो है वो ग्रीन कलर का होता है और मैंगनीज का सॉल्ट जो है होता है वो पिंक कलर का होता है। इसको फ्लेशी पिंक भी कहा जा सकता है। कौन सा कहते हैं हम उसको? फ्लेशी पिंक भी कहते हैं। जैसे हमारी स्किन कटने के बाद में जैसा पिंक कलर आता है, सिमिलर कलर का वहां पर वो सॉल्ट होता है, जिसे हम फ्लेशी पिंक भी कहते हैं, ठीक है। अभी जो बचे हुए जितने भी रेडिकल्स हैं इन सभी के सॉल्ट जो है वो व्हाइट ही होते हैं, कलर्ड सॉल्ट नहीं होते हैं। तो आपको इन सभी रेडिकल्स को याद रखना है और सभी रेडिकल्स को याद रखने के बाद में हम इनके कलर भी याद रखेंगे कि इसमें कौन कौन से कलर्स के सॉल्ट है। तो आप उस बेसिस पे उनके कंफर्मेटरी टेस्ट कर भी सकते हैं और लिख भी सकते हैं कि हाँ अभी हमारे पास में ये सॉल्ट प्रेजेंट है, राइट। अब देखते हैं हम इस ट्रिक के अलावा अभी हमारे पास में और कौन सी ट्रिक है जिससे हमें ये पता चल जाएगा कि वो पर्टिकुलर रेडिकल है या फिर नहीं। देखो अब ये तो हो गया। अब देखिए एक और चीज होती है यहाँ पर, आप ध्यान से देखोगे बेटा तो लेड जो है ये आपके ग्रुप 1 में भी है और ग्रुप 2 में भी है। तो class 12th में जो है, क्लास 12th के सिलेबस में आपको सभी को वाटर सोल्यूबल सॉल्ट लिखे हुए हैं। सभी सॉल्ट आपके वाटर सोल्यूबल होना चाहिए। अगर वाटर सोल्यूबल सॉल्ट है तो आपको ग्रुप 1 का ही लेड मिलेगा। ग्रुप 1 जो है, ग्रुप 1 का ही लेड का सॉल्ट मिलेगा। ग्रुप 2 का जो लेड सॉल्ट होता है जो वाटर में सोल्यूबल नहीं होता। जैसे अगर मैं बात करूं लेड कार्बोनेट की, लेड कार्बोनेट कोल्ड वाटर में सोल्यूबल नहीं होता है। तो इस सिचुएशन में क्या करते हैं, इस सिचुएशन में हम देख लेंगे, हम ये देखते हैं कि उस सिचुएशन में उसको जो है हॉट वाटर में या फिर थोड़ा सा गर्म करके फिर उसको सोल्यूबल किया जाता है। बट यहाँ पर क्या है, जो लेड जो फर्स्ट ग्रुप के होंगे वो सभी वाटर सोल्यूबल होंगे, स्पेसिफिकली कोल्ड वाटर या रूम टेम्परेचर का जो वाटर होगा उसके साथ सोल्यूबल होंगे, इसीलिए यही सॉल्ट आपको मिलने वाला है। तो ग्रुप 2 का लेड आपको सीबीएसई के प्रैक्टिकल्स में नहीं मिलेगा, राइट। ये एक ट्रिक हो गई, ठीक है। अब इसका आइडेंटिफिकेशन जो होता है लेड सॉल्ट का, वो भी काफी इजी है। लेड सॉल्ट का आइडेंटिफिकेशन काफी इजी है। कैसे करते हैं हम क्या करते हैं, सॉल्ट प्लस वाटर ले लेते हैं। सॉल्ट प्लस वाटर तो मतलब ये बन जाता है एक्वस सॉल्यूशन। जब ये आपका एक्वस सॉल्यूशन बन गया है, इसमें आप डालिए डाइल्यूट HCl। जैसे ही आप डाइल्यूट HCl डालोगे आपको मिलेगा यहाँ पर व्हाइट PPT। क्या मिलेगा आपको? व्हाइट PPT मिलेगा। और जब आपको व्हाइट PPT मिल जाएगा तो उस व्हाइट PPT में आप ऐड कीजिए KI आप ऐड कर सकते हैं। KI add करने के बाद में आपको मिलता है यहाँ पर येलो कलरेशन, या फिर आप यहाँ पर पोटेशियम क्रोमेट भी ऐड कर सकते हैं K2CrO4, जिसका नाम पोटेशियम क्रोमेट होता है। दोनों सिचुएशन में आपको यहाँ पर येलो मिलेगा। तो इस तरीके से हम ग्रुप 1 का लेड जो है वो भी हम आइडेंटिफाई कर सकते हैं, राइट। अब इसके बाद में हम देखते हैं कि हमारे पास में और हम किस रेडिकल्स को किस तरीके से कर सकते हैं। अब अगर हम देखेंगे कि हमारे पास में थर्ड ट्रिक ये हो सकती है कि आपको सॉल्ट लेना है, सॉल्ट में वाटर ऐड करना है, मतलब एक्वस सॉल्यूशन बनाना है। इस एक्वस सॉल्यूशन में जब आप नेस्लर्स रिएजेंट डालते हैं, ठीक है, लेबोरेटरी में नेस्लर्स रिएजेंट होता है, तो नेस्लर्स रिएजेंट जब आप ऐड करते हो, पोर करते हो नेस्लर्स रिएजेंट, तब आप देखोगे कि नेस्लर्स रिएजेंट ये क्या करता है, नेस्लर्स रिएजेंट के साथ में, नेस्लर्स रिएजेंट के साथ में अगर ब्राउन PPT बनाता है, क्या बनाता है, ब्राउन PPT, तो डेफिनेटली आपका जो रेडिकल जो होगा वो होगा NH4 positive, ammonium ion होंगे। कौन सा रेडिकल होगा आपका, अमोनियम आयन, और इसी तरीके से उसको आइडेंटिफाई किया जा सकता है, राइट। ये बहुत ज्यादा इजी होता है, इस तरीके से हम उसको आइडेंटिफाई कर सकते हैं, ओके। अब इसके बाद में हम देखते हैं नेक्स्ट हमारे स्टेप। नेक्स्ट स्टेप में हम क्या देखेंगे कि जो अब हमारा आ गया, ये फोर्थ स्टेप मैं आपको बताती हूँ। अब आपको क्या करना है, फ्लेम टेस्ट परफॉर्म करना है। कौन सा टेस्ट परफॉर्म करना है, फ्लेम टेस्ट। अब फ्लेम टेस्ट में क्या करना है आपको, आपको सबसे पहले सॉल्ट लेना है, सॉल्ट, और उस सॉल्ट को आप सॉल्ट प्लस हम लेंगे कॉन्सेंट्रेटेड HCl, और इन दोनों मिक्सचर को हम लेंगे वॉच ग्लास पे। वॉच ग्लास पे इस मिक्सचर को ले लो।
और उसके बाद में आपके लेबोरेटरी में एक ग्लास रॉड रहती है, है ना, ये इस तरीके से एक ग्लास रॉड रहेगी। इस ग्लास रॉड पे यहाँ पर क्या करेंगे आप थोड़ा सा सॉल्ट ले लेंगे, है ना। यहाँ पर हम थोड़ा सा ऐसा इस तरीके से सॉल्ट ले लेंगे। किससे, ये जो वॉच ग्लास जो है, वॉच ग्लास के ऊपर यहाँ पर आपने क्या क्या लिया था, यहाँ पर आपने सॉल्ट लिया था और साथ में उसमें कॉन्सेंट्रेटेड H2SO4 डाल के उसका पेस्ट बनाया था। वो जो पेस्ट है आप इसके ऊपर लेंगे, ठीक है। और उसके बाद में जो आपकी बंसन बर्नर की फ्लेम होगी, ठीक है, उस बंसन बर्नर के फ्लेम पे इस ग्लास रॉड से उसके ऊपर लिखना है। तो अब आपको यहाँ पर तीन ऑब्जर्वेशन मिल सकते हैं बेटा। क्या मिल सकता है आपको? तीन ऑब्जर्वेशन मिल सकते हैं। कैसे मिल सकता है? सबसे पहले तो आपको ग्रासी ग्रीन कलर की फ्लेम मिल सकती है। कौन सी मिल सकती है? ग्रासी ग्रीन मिल सकती है। सेकंड जो है वो मिल सकती है क्रिम्सन रेड भी मिल सकती है। क्रिम्सन रेड मतलब क्या होता है? बहुत ही ब्राइट रेड जो होता है। और एक मिल सकती है आपको ब्रिक रेड। अगर आपको ये तीनों में से कोई भी एक फ्लेम मिल जाती है, अगर ग्रासी ग्रीन मिलती है मतलब डेफिनेटली आपके इसमें Ba2 positive radical है। क्रिम्सन मिलती है तो आपको Sr2+ radical है। ब्रिक रेड मिलता है तो आपके सामने Ca2+ radical है, ठीक है। तो आपको याद क्या क्या रखना है? आपको ये याद रखना है कि अगर ग्रासी ग्रीन कलर हमें मिल रहा है तो हमारा रेडिकल ये हो सकता है, क्रिम्सन रेड मिलता है तो हमारा रेडिकल ये हो सकता है, ब्रिक रेड मिलता है तो हमारे पास में रेडिकल हमारा ये हो सकता है, ठीक है। और अगर आपको इनमें से कोई भी फ्लेम में कलर नहीं मिल रहा है मतलब आपके ये रेडिकल्स नहीं है। तो इस तरीके से आप इन तीनों रेडिकल्स को आइडेंटिफाई कर सकते हैं, इजीली आइडेंटिफाई कर सकते हैं। ओके, अब देखते हैं हम इसके आगे का। जब हम आगे का देख रहे हैं इसमें तो देखो अब क्या होगा, नेक्स्ट हम देखेंगे, ये तो हो गया हमारा फ्लेम। उसके बाद में अब आपको क्या करना है, आपको फिर से यहाँ पर हम कहेंगे कि आपको सॉल्ट सॉल्यूशन लेना है। अगर ये सब नहीं मिलता है आपको तो फिर हम क्या लेंगे, सॉल्ट सॉल्यूशन मतलब वाटर में डाल के फिर उसमें हम ऐड करेंगे अमोनियम फॉस्फेट। अमोनियम फॉस्फेट जो है आपके लेबोरेटरी में बना हुआ रहता है, रिएजेंट शेल्फ पे रखा हुआ रहता है। तो अमोनियम फॉस्फेट लेने के बाद में हम देखते हैं कि क्या वो व्हाइट पीपीटी बनाता है। अगर उसने व्हाइट पीपीटी बना दिया है, अगर उसने व्हाइट पीपीटी बना दिया है तो डेफिनेटली आपका जो रेडिकल जो होगा वो आपका Mg2 positive होगा, ठीक है। उसी के साथ में अगर हम इसमें अमोनियम फॉस्फेट के साथ में ये क्या बना देगा, व्हाइट पीपीटी बनाएगा, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा, मैग्नीशियम तो डेफिनेटली आपके पास में होगा ही होगा। अब हमारा बचा है लास्ट रेडिकल और वो है एल्यूमिनियम। अब एल्यूमिनियम के लिए आपको क्या करना है, एल्यूमिनियम के लिए सॉल्ट प्लस सॉल्ट सॉल्यूशन लेना है।
फिर उस सॉल्ट सॉल्यूशन में आपको NH4Cl add करना है और बाद में NH4OH add करना है। जब आप ये तीनों चीजें मिक्स कर लेते हो तब आपको यहाँ पर व्हाइट जेलेटिनियस PPT मिलता है, व्हाइट जेलेटिनियस PPT मिलता है। और जब व्हाइट जेलेटिनियस PPT जब आपको मिलेगा तब वो रेडिकल होगा Al3 positive. अगर आपको बेटा व्हाइट सॉल्ट मिलता है तो व्हाइट सॉल्ट में आपको आइडेंटिफाई करना, आप ये पूरे जितने भी मैंने ट्रिक्स बताई है इन ट्रिक्स को प्रॉपरली मेमोराइज कर लीजिए। प्रॉपरली जब आप मेमोराइज कर लोगे तो आपको करना भी काफी इजी हो जाएगा, है ना, काफी इजी हो जाएगा, क्योंकि आपको ये एक एक स्टेप करके देखना है। जैसे आपको पता चल जाता है अच्छा ये पॉजिटिव टेस्ट आ रहा है, it means ये डेफिनेटली वो रेडिकल वहां पर प्रेजेंट होगा ही होगा। ओके, अब देखते हैं इसके बाद में हम देखते हैं कि हमने लगभग सभी रेडिकल्स कर लिए हैं। एक और रेडिकल हमारा बचा है और वो होता है जिंक। अगर आप जिंक की बात करें तो वो ग्रुप 4 में होता है। ग्रुप 4 के बाकी सभी रेडिकल्स जो है ये सभी क्या होते हैं, कलर्ड होते हैं। तो आपको जिंक मिलने के चांसेस सबसे ज्यादा होते हैं, क्योंकि जिंक में क्या होता है, जिंक में जो है हम कहेंगे कि उसमें व्हाइट सॉल्ट बनता है और वो इजीली रेडिकल आपको मिल सकता है। जिंक को आइडेंटिफाई करना और भी इजी हो जाता है। कैसे इजी होता है, आपको क्या करना है, सॉल्ट सॉल्यूशन बनाना है। क्या बनाना है, सॉल्ट सॉल्यूशन बनाना है। सॉल्ट सॉल्यूशन बनाने के बाद में हम उसमें ड्रॉप वाइज हम क्या करेंगे, ड्रॉप वाइज उसमें NaOH डालेंगे। हम ड्रॉप वाइज NaOH डालेंगे और जब अगर ड्रॉप वाइज NaOH डल जाता है तो वहां पर हमें मिलेगा व्हाइट PPT। क्या मिलेगा हमें वहां पे, व्हाइट PPT मिलता है हमें, white PPT along the side of test tube. हम स्क्रैच भी कर सकते हैं, इतना थिक हो जाता है वो। और फिर हमारे पास में प्रेजेंट होता है Zn2 positive, right. ये क्या हो जाएगा, Zn2 positive. सो बेटा अभी अगर आप यहाँ देख सकते हो कि अभी मैंने जितने भी आपको बताए हैं इन सभी में देखो यहाँ पर Zn positive हो गया है, Al3+ हो गया है, Mg positive हो गया है, ये तीन रेडिकल हो गए हैं, NH4 positive हो गया और लेड तो हो ही गया है। और बाकी के ये जितने भी सॉल्ट्स है ये सभी कलर्ड होते हैं। It means मैंने आपको लगभग सभी सॉल्ट्स के बारे में जो शॉर्ट ट्रिक है वो मैंने आपको समझा दी है। होप सो कि आपका आज का ये वीडियो आप सभी को यूजफुल रहा होगा। All the best for your practical exam. If you have any kind of query तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में लिखिए, definitely I will clear your all queries. And student, अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलना है और अपने सभी फ्रेंड्स के साथ में इसको शेयर जरूर करना है। Thank you students and have a good day ahead.